हेलो स्टुडेंट आज हम करेंगे चैप्टर नमबर फाइब परदुशन्दा सामराज क्लास सिक्स बेटा इसमें क्या है? सबसे पहले बाद यह है कि हम आला द्वाला किसको कहते हैं? आले द्वाले तो साड़ा की पाव है? आले द्वाले तो साड़ा पाव है वातावन वातावन मींस वातावन क्या है? हमारे वातावन में रुख है, जीव जन्तु है, ठीक है? यह सब क्या है? वातावन में शामिल है और इनके कारण ही जलवाजू, वर्तो, विभार, अचार, विजा, रहन से, सब में ये सब सबन्दित हैं और ये सब हमारे वातवन्द के उपर परभाव डालती हैं वातवन्द विच अगर किसे कारण गंदगी पैदा हो गई है तो ओहों साथे जीव जन्तु बंसपती ते माड़ा परभाव पौंदेने असी इसनों की कमांगे कि एहे कियेगा परदूशित बातवरन हैं अगर कोई भी गंदगी हमारे बातवन्द में फैलती हैं और उससा परभाव साथे जीव जन्तु बंसपती ते माड़ा इनों असी की कहन देंगे कि एहे परदूशित बातवरन हैं जो परदूशन है बेटा परदूशन किन्ने तरादा हुनदा है आम तोर्टी जो परदूशन है वो तिन तरादा हुनदा है बाजू परदूशन तोनी परदूशन जल परदूशन बाजू परदूशन तो की मतलब है बाजू परदूशन तो मतलब है बाजू जो हवा दे अगर हवा ही परदूशित हो रही है तो असी सांग की में लवांगे नाता असी नकराही सां ले सकांगे और नाही असी मूराही सां ले सकांगे इम हवा की पूरी परदूशित हो गई है बदबूदार हो गई है जिसका असी सां लैंड विछ भी पूरी दिकत महसूस कर दे हैं इनों की कहन देनेंगे हवा परदूशिन कहन देनें जो ये हवा परदूशन हो रहा है इसका मतलब ये नहीं कि ए इनसान ते ही परवा पौंग है ए सारे पोदे जीव जन्तों सब्दे उपर एह अपना परवा पौंग है नेगे और ना फौल पोद्यान दी ग्रोध हो ली और ना दावादा हो ली और ना नो भी तना ताजी हवा चाहीं दी है तो इसलिए ये हवा परदूशन सबते ही खत्रा पैदा करती है उसको बाद क्या है बेटा ये हमें पता है कि जो फैक्ट्रियों में गंदा तुमा निकल देगा गंदगी पैदा हुंदी है तो इस जहरीलियां कैसा भी चाहड़ देने जीदे कान हवा की हो जन्दी है गंदगी पैदा कर दी है उसको बाद क्या है बेटा